उत्तराखंड में Char Dham Yatra 22 अप्रैल से शुरू होने जा रही है। वहीं Gangotri Dham और Kedarnath Dham में बुधवार दोपहर से जमकर बर्फबारी जारी है, जिससे कड़ाके की ठंड पूरी घाटी में देखने को मिल रही है। इसके अलावा ऊंचाई वाले क्षेत्रों में भी जमकर बर्फबारी और बारिश होने से तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। बर्फबारी के बीच Kedarnath Dham और Gangotri Dham में यात्रा की तैयारी जोरों पर है। हालांकि अप्रैल माह में बढ़ती ठंड से से सभी हैरान है, लेकिन फिर भी यात्रियों में Char Dham Yatra को लेकर उत्साह में कोई कमी नहीं है। Char Dham Yatra के लिए यात्रियों का पंजीकरण का आंकड़ा 15 लाख के पार पहुंच गया है। इनमें सबसे ज्यादा पंजीकरण Kedarnath Dham के लिए कराए गए हैं।